Kolkata Knight Riders को कुछ दिन पहले बड़ा झटका लगा था जब उनके कप्तान श्रेयस अय्यर चोट के कारण I P L twenty twenty three से बाहर हो गए। इसके बाद तलाश शुरू हुई नए कप्तान की। हर कोई ये जानने के लिए बेताब था कि आखिर अय्यर की जगह कौन लेगा। Shahrukh Khan की टीम को चैंपियन बनाने का जिम्मा इस बार हीरो नंबर वन कहे जाने वाले गोविंदा के दामाद को दिया गया है। के के आर के नए कप्तान नीतीश राणा रिश्ते में गोविंदा के दामाद लगते हैं। नीतीश राणा जब कपिल शर्मा शो में पहुंचे थे तब एक्टर कृष्णा अभिषेक ने इस बात का खुलासा किया था। उन्होंने बताया था कि नीतीश उनके जीजा लगते हैं क्योंकि दिल्ली के इस खिलाड़ी की पत्नी सांची उनकी चचेरी बहन है। कृष्णा गोविंदा के भांजे हैं। इस रिश्ते से सांची गोविंदा की भांजी और नीतीश उनके दामाद हुए। नीतीश राणा साल दो हज़ार अठारह में के के आर से जुड़े थे। वो काफी समय से टीम के लीडरशिप ग्रुप का हिस्सा है, लेकिन ये पहला मौका है जब उन्हें कप्तानी दी गई। इस नई जिम्मेदारी को लेकर राणा ने कहा कि ये एक टैग के अलावा और कुछ नहीं है। वो काफी समय से के के आर की लीडरशिप ग्रुप का हिस्सा है और फर्क सिर्फ ये है कि इस बार उन्हें कप्तान का टैग दिया गया है। राणा इस टैग का दबाव नहीं ले रहे हैं क्योंकि वो नहीं चाहते कि इसका असर उनके खेल पर पड़े, लेकिन ये भी माना जा रहा है कि कोई भी चीज पहली बार करते हैं तो थोड़ा दबाव हो जाता है। नीतीश के के आर में दिनेश कार्तिक, आर्यन मॉर्गन के अलावा मुंबई इंडियंस में रोहित शर्मा और दिल्ली कैपिटल्स में गौतम गंभीर की कप्तानी में खेल चुके हैं। हालांकि उनका मानना है कि वो किसी की कप्तानी के तरीके को फॉलो नहीं करते हैं, वो अपने ही तरीके से कप्तानी करेंगे। उन्होंने कहा कि कुछ दिन के इंतजार के बाद सबको पता लग जाएगा कि वो कैसे कप्तान हैं। राणा दिल्ली के लिए घरेलू क्रिकेट में बारह टी ट्वेंटी मुकाबलों में कप्तानी कर चुके हैं, जिसमें आठ जीत और चार हार शामिल है। सैयद मोदी के पिछले सीजन में दिल्ली की टीम उनकी कप्तानी में क्वार्टर फाइनल्स में पहुंची थी। बहरहाल आपको हमारी खबर कैसी लगी कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। देश और विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए T V nine Bharatvarsh.